हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका applied physics चैनल पर। आज की इस फिजिक्स की वीडियो में हमने टॉपिक जो लिया है वो है अपकेंद्र बल यानी centripetal force. तो अपकेंद्र बल के लिए फॉर्मूला भी निकालेंगे और उसके साथ साथ ये भी पढ़ेंगे कि अपकेंद्र बल होता क्या है। इसके अलावा अपकेंद्र बल की आवश्यकता कहाँ पड़ती है, अपकेंद्र बल की कहाँ ज़रूरत पड़ती है, अपकेंद्र बल के बिना कहाँ ऐसी कंडीशन है जो कि संभव नहीं है। तो इन चीज़ों को आज चर्चा करेंगे। तो चलिए समझते हैं अपकेंद्र बल क्या होता है। तो अपकेंद्र बल को समझने से पहले हमें वृत्तीय गति को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अपकेंद्र बल लगता है वो वृत्तीय गति पर ही लगता है, यानी सर्कुलर मोशन पे ही लगता है। तो जब कोई कण किसी धागा से, ये धागा मान लें, इस धागे से हमने यहाँ पर एक किसी पार्टिकल को, किसी पिंड को बांध रखा है। जब इसको हम इस तरह से घुमाते हैं तो इस प्रकार की गति को वृत्तीय गति कहते हैं। सर्कुलर के रूप में यानी सर्किल के रूप में जो गति होती है उसे वृत्तीय गति कहते हैं। पंखे की गति एक वृत्तीय गति का सबसे अच्छा उदाहरण है। तो जब ये किसी धागे से बांध करके पत्थर के टुकड़े को या किसी पिंड को घुमाते हैं तो घुमाते समय कंडीशन ऐसी बन जाती है कि इस डोरी में एक तनाव यानी कि टेंशन टी पैदा होता है। तो वो तनाव की वजह से ही ये जो पिंड है इसके चारों ओर घूमता रहता है। यदि इसमें डोरी में तनाव पैदा ना हो तो यदि इसमें यहाँ से हम जहाँ से इस हाथ से पकड़े हुए हैं वहाँ से थोड़ा सा हल्का सा छोड़ भी दें तो ये डोरी के साथ ये पिंड आगे की ओर चला जाएगा। इसका मतलब इस पिंड को, इस बॉडी को कोई न कोई रोके हुए है, वो रोके हुए है रस्सी, और रस्सी के द्वारा ही इस पिंड पे बल लग रहा है जो डोरी के तनाव के रूप में है। वही बल को कहते हैं अपकेंद्र बल। यानी किसी वस्तु को वृत्ताकार रूप में सर्कुलर पाथ पर घुमाने के लिए हमें एक बल की आवश्यकता पड़ती है, उसी बल को हम अपकेंद्र बल कहते हैं। बिना अपकेंद्र बल के किसी भी पिंड को हम वृत्त के रूप में नहीं घुमा सकते हैं, सर्कुलर पाथ पर नहीं घुमा सकते हैं। तो देखिए हमने डेफिनेशन लिखी है, वृत्तीय गति करते हुए पिंड पर, इस तरह की गति करते हुए पिंड पर एक बल कार्य करता है, जिसकी हम जो बात कर रहे हैं, एक बल कार्य करता है जिसकी दिशा सदैव वृत्त के केंद्र की ओर होती है। तो इस पे जो लगने वाला जो बल होगा उसकी जो दिशा होगी, डायरेक्शन सेंटर की ओर होगी, तो केंद्र की ओर होती है। इस बल को ही अवकेंद्र बल कहते हैं। इसे हम एफ से प्रदर्शित करते हैं, एफ से प्रदर्शित करेंगे, रिप्रेजेंट करते हैं। तो अवकेंद्र बल का फॉर्मूला अब निकालते हैं हम आगे के अवकेंद्र बल का सूत्र क्या होता है।
अब देखिए इसके बाद चलते हैं हम न्यूटन के द्वितीय नियम से, न्यूटन के सेकंड लॉ से। न्यूटन का द्वितीय नियम का क्या फॉर्मूला है उसको पहले हम लिखते हैं। तो द्वितीय नियम का फॉर्मूला है बल F के बराबर होता है द्रव्यमान, द्रव्यमान इंटू त्वरण, द्रव्यमान इंटू त्वरण होता है। लेकिन यहाँ हम बल नहीं अवकेंद्र बल की बात कर रहे हैं, अभिकेंद्र बल। तो अवकेंद्र बल का फॉर्मूला होगा द्रव्यमान इंटू अभिकेंद्र त्वरण, अभिकेंद्र त्वरण फॉर्मूला होगा। ये किससे निकाला है? न्यूटन का सेकंड लॉ कहता है F equal to M A, यानी बल का फॉर्मूला द्रव्यमान इंटू त्वरण। तो यहाँ बल को F कह रहे हैं, द्रव्यमान को M और अवकेंद्र त्वरण को भी स्मॉल ए कहते हैं। तो देखो F का जो फॉर्मूला क्या निकलने वाला है, अवकेंद्र त्वरण, ये हमने पीछे पढ़ा है। अवकेंद्र त्वरण का जो फॉर्मूला है वो होता है A equal to B square upon R. तो इसकी जो वैल्यू है हमें यहाँ पर पुट करनी है, तो हो जाएगा M into B square upon R. तो फॉर्मूला अवकेंद्र बल का निकला है M V square upon R. यही अवकेंद्र बल का सूत्र है, जिससे हमें किसी वस्तु को घुमाना है तो इतना बल लगाना पड़ेगा। तो अवकेंद्र बल का आ गया एम स्क्वायर अपॉन आर. एक और फॉर्मूला हम इससे और आगे बढ़ा सकते हैं कि हमने अभी उससे पहले वाली वीडियो में पढ़ा है v equal to R omega. V क्या है? रेखीय वेग है, ओमेगा कोणीय वेग है। तो ये फॉर्मूला है रेखीय वेग और कोणीय वेग में संबंध का। तो यहाँ हम v की वैल्यू आर ओमेगा रख सकते हैं। तो देखिए क्या होगा, v का मान रखने पर, v का मान रखेंगे तो हो जाएगा m, v की जगह आर ओमेगा रख रहे हैं तो आर ओमेगा स्क्वायर की वजह से R square omega square upon R, एक आर से एक आर कैंसिल आउट होगा तो एफ का फॉर्मूला क्या बच रहा है, एम एक आर बचेगी आर ओमेगा स्क्वायर। तो ये भी अवकेंद्र बल का ही फॉर्मूला है, मात्रक है न्यूटन। अवकेंद्र बल का मात्रक न्यूटन है, एसआई यूनिट है ये, ये एसआई पद्धति में है, एसआई सिस्टम में है।
तो एफ का formula M R omega square और एम स्क्वायर अपॉन आर. तो यहाँ से भी हम एम आर ओमेगा स्क्वायर को निकाल सकते हैं। तो देखिए वो कैसे निकालते हैं, हमने पढ़ा है F equal to M A और ए का फॉर्मूला पढ़ा है हमने, ए का फॉर्मूला पढ़ा है आर ओमेगा स्क्वायर। तो डायरेक्टली यहाँ पे रखते हैं तो एम आर ओमेगा स्क्वायर यहाँ से भी हम निकाल सकते हैं। तो हमने अवकेंद्र बल के फॉर्मूले पढ़ लिए। तो अब बल का, बल की जो विमा होती है, बल की विमा होती है M L T minus two. विमा भी कभी-कभी पूछ लेते हैं, अवकेंद्र बल या बल, दोनों की विमा M L, M L T minus two ही होती है। बल का मात्रा क्या होता है, न्यूटन है एसआई यूनिट में। अब देखिए अवकेंद्र बल की आवश्यकता, अवकेंद्र बल की जरूरत कहाँ कहाँ पड़ती है। तो पहला पॉइंट है अवकेंद्र बल तनाव बल के रूप में, यानी तनाव का बल का मतलब टेंशन कहाँ उत्पन्न होती है। तो तनाव बल होता कहाँ है, जब किसी धागे से कोई टुकड़ा बांध लें पत्थर का, या हम कोई पिंड बांध लेते हैं, जब उसको इस तरह से चारों ओर घुमाया जाता है तो डोरी में एक तनाव पैदा हो जाता है। उस तनाव की वजह से ही वो बना हुआ पिंड उसके वृत्त के रूप में चारों ओर घूमता है। तो किसी वस्तु को घुमाने के लिए अवकेंद्र बल की आवश्यकता होती है। बिना अवकेंद्र बल के किसी भी वस्तु को घुमा नहीं सकते हैं। जैसे कि हम साइकिल चलाते हैं, साइकिल को एक मोड़ पर मोड़ते हैं तो अपनी साइकिल को हल्का सा झुका लेते हैं, यानी कि मुड़ने के लिए या किसी वृत्त के रूप में घूमने के लिए अवकेंद्र बल की जरूरत होती है। तो यहाँ अवकेंद्र बल का काम क्या है, तनाव बल के रूप में है। जैसे डोरी को, डोरी से पत्थर के टुकड़े को बांध के घुमा रहे हैं तो डोरी में जो तनाव उत्पन्न हो रहा है वो अवकेंद्र बल ही है। दूसरा अवकेंद्र बल किस रूप में है, घर्षण बल के रूप में। ये हमारा घर्षण बल के रूप में है। इसका मतलब घर्षण बल के रूप में कहाँ हो सकता है, जैसे हम साइकिल को मोड़ते हैं या किसी कार को मोड़ पर मोड़ा जाता है तो साइकिल के जो टायर या किसी कार के टायर सड़क से, सड़क और सड़क और टायर के बीच में जो बल लगता है एक दूसरे के साथ घिसने के बाद जो बल पैदा होता है उसे घर्षण बल कहते हैं। उस घर्षण बल से भी हमें अवकेंद्र बल मिल जाता है और गार्ड, सॉरी वो कार और आपकी साइकिल आसानी के साथ मुड़ जाती है। तीसरा पॉइंट है अवकेंद्र बल गुरुत्वाकर्षण बल के रूप में। इसका एग्जाम्पल आप कहाँ देखेंगे, इसका example देख सकते हैं कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, तो घूमने के लिए अपकेंद्र बल की जरूरत है। तो वहाँ अपकेंद्र बल पृथ्वी को कहाँ से मिलता है? वो मिलता है कि सूर्य पृथ्वी पर एक बल लगाता है, जिससे हम गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। उस गुरुत्वाकर्षण बल से अपकेंद्र बल मिल जाता है और पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। तो यहाँ अपकेंद्र बल कहाँ से मिल रहा है? गुरुत्वाकर्षण बल से। अगला पॉइंट है अपकेंद्र बल वैद्युत आकर्षण बल के रूप में। ये कहाँ होगा? वैद्युत आकर्षण बल। वैद्युत बल लगता कहाँ है? आवेशों के बीच में, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज के बीच में। तो ये कहाँ हो सकता है? परमाणु के अंदर। परमाणु के अंदर यानी एटम के अंदर एक छोटा सा नाभिक होता है, न्यूक्लियस। नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, नाभिक पे पॉजिटिव चार्ज, न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं होता। इसके बाहर इन कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन घूमते हैं और इलेक्ट्रॉन पे होता है नेगेटिव चार्ज। तो इलेक्ट्रॉन जब इसके चारों ओर घूम रहे हैं तो घूमने के लिए अपकेंद्र बल की जरूरत होगी। तो यहाँ अपकेंद्र बल कहाँ से मिलता है? कि प्रोटॉन पे होता है प्लस का चार्ज, न्यूट्रॉन पे होता है माइनस का चार्ज। तो प्लस आवेश और माइनस आवेश के बीच में एक बल लगता है जिसे हम वैद्युत बल कहते हैं। तो उस वैद्युत बल से ही अपकेंद्र बल मिल जाता है इलेक्ट्रॉन को, और इलेक्ट्रॉन इसके चारों ओर घूमने लगते हैं। तो ये पॉइंट हुआ अपकेंद्र बल है वैद्युत आकर्षण बल के रूप में। तो अपकेंद्र बल के बिना किसी भी वस्तु को ना तो हम उसके किसी वस्तु के चारों ओर घुमा सकते हैं और ना ही किसी मोड़ पर मोड़ सकते हैं। जैसे कि किसी कार को हमें किसी सड़क पर 100 की स्पीड से कोई कार जा रही है, 100 किलोमीटर पर आवर प्रति घंटे की स्पीड से जा रही है। अब जब उसको हम किसी मोड़ पर हमें मोड़ना है सड़क पर, तो वहाँ पर अपकेंद्र बल की ज़रूरत होगी। गाड़ी की स्पीड ज़्यादा है, कार को तो हम झुका नहीं सकते, साइकिल को झुका सकते हैं लेकिन कार को तो नहीं झुका सकते। इसलिए जो हाईवे वगैरह होते हैं वहाँ पर उनको हाईवे को मोड़, मोड़, मुड़ते समय वहाँ पर एक साइड को ऊंचा और एक साइड पे नीचा बनाया जाता है, ताकि गाड़ी अपने ऑटोमेटिक तरीके से झुक जाए और झुकने से उसे अपकेंद्र बल मिल जाए। टायरों के बीच और सड़क के बीच से जो मिलने वाला घर्षण बल है उससे अपकेंद्र बल पर्याप्त नहीं मिल पाता कि गाड़ी आसानी के साथ मुड़ जाए, इसलिए उन सड़क को ही हम थोड़ा सा झुकाकर बनाते हैं। तो सड़क को कितने कोण से झुकाएं इसके लिए भी फॉर्मूला होता है, टेन थीटा बराबर होता है V square upon R G. तो इस फॉर्मूले से हम ये निकाल सकते हैं कि गाड़ी की स्पीड कितनी है, हमें गाड़ी की स्पीड कितनी है और कितना कोण सड़क को झुकाना चाहिए। मान लीजिए ये साइड एक सड़क का है और ये साइड दूसरे साइड का है, सड़क है, तो इस वाले साइड को हमें हमेशा ऊंचा करके रखना पड़ता है इस साइड से, ताकि हमारी जब गाड़ी इन पर चले तो ऑटोमेटिक तरीके से मोड़ पर झुक जाए और झुकने से आवश्यक अपकेंद्र बल मिल जाए। तो आज हमने पढ़ा अवकेंद्र बल क्या होता है, इसके उपयोग क्या हैं, कहाँ कहाँ ज़रूरत पड़ती है अवकेंद्र बल की। तो thank you, धन्यवाद। आज की इस वीडियो में इतना ही।